जो बच्चे ऐसे हैं जिनकी प्रिपरेशन बहुत ही कम है या फिर ना के बराबर है, उनको मैं कुछ ऐसे चैप्टर्स बता देता हूँ। Hello everybody, welcome back to the class. तो आज के इस वीडियो में हम लोग डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं कि क्लास ट्वेल्व फिजिक्स के GUJARAT BOARD के स्टूडेंट्स को लास्ट वन मंथ के अंदर फिजिक्स की प्रिपरेशन किस तरीके से करनी चाहिए ताकि वो आने वाली एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स स्कोर कर पाए। तो यहाँ पे मैं दोनों तरीके के स्टूडेंट्स की बात करूंगा, जिनकी प्रिपरेशन मान लो बहुत कम है और जिनकी प्रिपरेशन ऑलमोस्ट हो चुकी है। तो दोनों के लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को प्लीज़ पूरा देखिएगा और अच्छा लगे तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए सबसे पहले मैं उन बच्चों की बात करूंगा जिनकी प्रिपरेशन बहुत कम है। मेन चीज़ है आपको माइंडसेट पॉजिटिव रखना है। ऐसा बिल्कुल नहीं सोचना कि पूरे साल कुछ नहीं किया, एक महीने में क्या उखाड़ लेंगे। ऐसा वर्ड यूज़ करते हैं सब लोग, क्या उखाड़ लेंगे एक महीने में। तो जो चीज़ है वो एक महीने में ही करनी है, जो भी उखाड़ना है वो एक महीने में ही उखाड़ना है। क्योंकि अगर मान लो कोई बच्चा ऐसा है जिनके, जिसके बोर्ड में 90 आ रहे हैं, तो ज़्यादा से ज़्यादा वो 90 में जो कंट्रीब्यूशन होगा वो लास्ट वन मंथ का ही होगा। अगर कोई ऐसा आया, चलो आपको, आप खुद सोचो कि जिसकी प्रिपरेशन हो चुकी है, अगर वो एक महीना पढ़ाई बंद कर दे तो क्या वो स्कोर कर सकता है? तो बिल्कुल नहीं कर सकता। तो मेन चीज़ है कि एक महीना ही है जिस जो आपका रिजल्ट डिसाइड करेगा क्या आपके 50 आएंगे, 60 आएंगे, 70 आएंगे कि 90 प्लस आएंगे। तो जिनकी प्रिपरेशन हो चुकी है या नहीं हुई, दोनों के लिए ये मंथ उतना ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि यही मंथ डिसाइड करेगा कि आपके कितने मार्क्स आने वाले हैं। तो मेन चीज़ है माइंडसेट पॉजिटिव रखिए। कोई कुछ भी बोले कि इसने तो कुछ नहीं किया, पूरे साल कुछ नहीं किया, वो सब छोड़ो, ब्लॉक कीजिए और अपनी पढ़ाई पे फोकस कीजिए। अच्छे से पढ़ेंगे तो अच्छे मार्क्स आएंगे, नहीं पढ़ेंगे तो नहीं आएंगे, सिंपल एज that. ठीक है, तो देखो सबसे पहले पॉजिटिव माइंडसेट रखना। दूसरी बात, जो बच्चे ऐसे हैं जिनकी प्रिपरेशन बहुत ही कम है या फिर ना के बराबर है, उनको मैं कुछ ऐसे चैप्टर्स बता देता हूं जो वही सीक्वेंस में अगर आप लोग प्रिपेयर करोगे तो जल्दी से जल्दी वो प्रिपेयर भी हो जाएंगे। छोटे-छोटे चैप्टर्स हैं और ज़्यादा से ज़्यादा मार्क्स आप लोग इजीली स्कोर कर पाओगे। तो वो कौन से चैप्टर है, तो चलिए फटाफट से समझते हैं। आपको देखो, अगर कुछ भी प्रिपरेशन नहीं करी तो कहाँ से चालू करना है, 11, 12, 13। न्यूक्लियर फिजिक्स के तीन चैप्टर है, तीनों चैप्टर बहुत सिंपल है, कोई बड़े डेरिवेशन नहीं है। चैप्टर 13 में से 4 मार्क्स का क्वेश्चन आने वाला है, पर मोस्ट प्रोबेबली चांस ये है कि वो न्यूमेरिकल होगा। तो तीन बहुत ही इजी चैप्टर न्यूक्लियर फिजिक्स के 11, 12, 13 से आप लोग चालू करोगे तो ये तीन चैप्टर में ही जनरल ऑप्शन के साथ 30 मार्क्स हो जाते हैं। आप लोग मेरा वो ब्लूप्रिंट वाला वीडियो देखना, जनरल ऑप्शन में तीन चैप्टर के ही 30 मार्क्स हो रहे हैं, 30 अप हो रहे होंगे शायद, एग्जैक्ट आप देखना 30 31 मार्क्स हो रहे होंगे तीन चैप्टर के। न्यूक्लियर फिजिक्स के बहुत छोटे-छोटे चैप्टर, एक एक दो दो दिन में आप लोग इसको खत्म कर सकते हो। ये हो जाने के बाद नेक्स्ट क्या करना है तो मैं आपको बताता हूँ। नेक्स्ट करना है आपको 1 और उसके साथ छोटा सा चैप्टर 5।
तो अभी सिर्फ वन और फाइव का क्या कनेक्शन है, तो कनेक्शन कुछ नहीं है। वन किया है तो साथ में एक छोटा सा चैप्टर एक दिन और डाल के प्रिपेयर कर लो, ताकि तीन मार्क्स आपके यहाँ से भी इजीली कवर हो जाए। तो वन चैप्टर, चैप्टर वन बड़ा है तो अच्छे से प्रिपेयर करना पड़ेगा, न्यूमेरिकल थियोरी और सब करना पड़ेगा। उसके साथ एक छोटा सा चैप्टर इंक्लूड कर लो ताकि साथ साथ में आपकी प्रिपरेशन हो जाए। ये करने के बाद दो ऑप्शन है, दो ऑप्शन है। अब ये दो ऑप्शन आपके ऊपर डिपेंड करते हैं कि आपको क्या फॉलो करना है। या तो आप थ्री और सेवन करो, या तो नाइन और टेन करो। रीजन ये है कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको ऑप्टिक्स इजी लगता है, रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको करंट इलेक्ट्रिसिटी वाला चैप्टर इजी लगता है, ये डीसी करंट वाला, ये एसी करंट वाला। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि कौन सा चैप्टर, मतलब कौन से दो चैप्टर आपको प्रिपेयर करने हैं ये पांच के अलावा। अभी मैं आपको ये सजेस्ट करूंगा कि हो सके तो ये दो करना, क्योंकि ये दोनों में से चार चार मार्क्स का आने वाला है। यहाँ पे भी ये बड़ा चैप्टर ही है, इसमें से भी चार मार्क्स का आने ही वाला है, पर यहाँ पे दोनों में से चार मार्क्स का क्वेश्चन है, तो हो सके तो ये दोनों करना। मान लो कि आपको लग रहा है कि अभी टाइम बहुत कम है, दिमाग खराब हो रहा है, तो ये दोनों कर लेना, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर मान लो कि ये दोनों कर लिए, फिर लग रहा है कि चलो और कुछ करना है, तो ये दोनों के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कर लेना, तो वो भी हो सकता है। तो मेन चीज़ है ये सीक्वेंस में फॉलो करोगे, ये सीक्वेंस में प्रिपरेशन करोगे तो मैक्स टू मैक्स आप लोग तीन हफ्ते में प्रिपेयर कर सकते हो ये सात चैप्टर। मैं आपको हर एक चैप्टर के तीन दिन दे रहा हूँ, मैक्स मैं बता रहा हूँ आपको। ये फिफ्थ चैप्टर में तीन दिन नहीं लगने वाले, आपको भी पता है। ये इलेवन चैप्टर में तीन दिन नहीं लगने वाले, आपको भी पता है। पर मैं मैक्स टू मैक्स अगर कैलकुलेशन करूँ तो इक्कीस दिन में आप लोग ये सात चैप्टर प्रिपेयर करोगे, easy sixty five plus marks, easy, बहुत आराम से। क्लियर? तो ये चीज़ आप लोग अच्छे से फॉलो कीजिए, ठीक है। अच्छा, उसके बाद अभी और कुछ टिप्स मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। जो बच्चों की प्रिपरेशन हो चुकी है उनको भी ये फॉलो करना है, और जो लोग ये STRATEGY से फॉलो प्रिपरेशन करने वाले हैं उनको भी फॉलो करना है। कि मेन चीज़ है कि सर टेक्स्ट बुक से तो हम लोग कर लेंगे, एमसीक्यूज का क्या करना है। तो एमसीक्यूज के लिए आप मेन चीज़ याद रखो अभी, no reference book, no reference book. कोई भी रेफरेंस बुक, बड़ी बड़ी रेफरेंस बुक उठाने की जरूरत नहीं। आप अगर देखोगे ना तो तीन सब्जेक्ट की छह रेफरेंस बुक होगी, सेमेस्टर वन सेमेस्टर टू, इतनी बड़ी बुक्स बनेगी। तो आपके पास अभी उतना टाइम नहीं है कि आप लोग कोई रेफरेंस बुक उठाओ। मेन चीज़ आपको क्या करनी है, जैसे मान लो कोई चैप्टर आप प्रिपेयर कर रहे हो, जैसे मैं बोल रहा हूँ चलो चैप्टर इलेवन प्रिपेयर कर रहे हो, उसका सबसे पहले एनसीईआरटी उठाओ, उसकी थियोरीज प्रिपेयर करो। थियोरी प्रिपेयर करने के बाद एग्जाम्पल, एग्जाम्पल प्रिपेयर करने के बाद एक्सरसाइज, ये सारी चीज़ें हो जाने के बाद अगर ये आप अच्छे से कर लेते हो तो आपको एमसीक्यूज में कोई अलग से प्रिपरेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। मैं कुछ चीज़ें आपको बता देता हूँ जहाँ से आप लोग एमसीक्यू कर पाओगे। मेन चीज़ है ये चैनल की एमसीक्यू सीरीज़। हाँ, मुझे पता है कि अभी कंप्लीट नहीं हुई, पर जल्द से जल्द वो कंप्लीट हो जाएगी। हर एक चैप्टर के 30 से 40 अच्छे अच्छे एमसीक्यूज मैंने निकाल के रखे हैं, तो आप इतना कर लेते हो तो आपका ये एमसीक्यू सीरीज से कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। एग्जाम में सिमिलर एमसीक्यूज ही आते हैं, बोर्ड के एमसीक्यू उतने ज़्यादा मुश्किल नहीं होते, तो एमसीक्यू सीरीज आपको बहुत ज़्यादा फायदा होगा। दूसरा क्या करना है, स्कॉलर पेपर सेट। देखो मैं आपको स्कॉलर पेपर सेट क्यों सजेस्ट कर रहा हूँ बार बार, मैंने पिछले वीडियो में भी सीरीज भी ऑलरेडी चालू करी हुई है। रीजन ये है कि यहाँ पे चैप्टर वाइज पेपर होते हैं, चैप्टर वाइज हर एक चैप्टर के टू पेपर्स, मतलब हर एक चैप्टर के दो पेपर आप लोग करते हो तो एक एक पेपर में पंद्रह एमसीक्यू है, तो तीस एमसीक्यूज यहाँ से करोगे, चालीस एमसीक्यूज यहाँ से करोगे, मोर देन इनफ है। मोर देन इनफ मतलब मैं ये बोल रहा हूँ हंड्रेड परसेंट यही करना है। इसके अलावा आपके पास टाइम भी नहीं है और आपको करना भी नहीं चाहिए, क्योंकि लास्ट वन मंथ में आपको इतने प्रिपरेशन करोगे तो वही सफिशिएंट है। इसके अलावा आपको कोई ज़रूरत, कोई चीज़ करने की ज़रूरत नहीं है। तो इसके लिए भी एक, एक सीरीज चल रही है चैनल पे, तो आपने अगर अभी तक नहीं देखी तो उसको भी चेकआउट कीजिए, क्योंकि यहाँ पे मैंने ऑलरेडी शायद इंग्लिश मीडियम के तीन, आ, दो पेपर रखे, गुजराती के तीन पेपर रखे, तो ये चीज़ आपको फॉलो करनी है। और दूसरी बात कि ये वीडियो गुजराती और इंग्लिश दोनों स्टूडेंट्स के लिए है, तो कोई ये ना समझे कि इंग्लिश मीडियम के लिए ही है, सबके लिए सब कुछ। एमसीक्यू सीरीज मतलब अभी इंग्लिश मीडियम में एमसीक्यू सीरीज चल रही है, गुजराती मीडियम में क्या है तो 500 प्लस एमसीक्यूज गुजराती मीडियम के लिए अपलोडेड है। तो दोनों बच्चों के लिए ये चैनल पे कंटेंट अवेलेबल है। बस आपको ये करना है कि इसका फ़ायदा कैसे उठाए, लास्ट के तीस दिन में क्या चीज़ें फॉलो करें, तो बस जो टिप्स मैं दे रहा हूँ वो चीज़ आप लोग फॉलो कीजिए। उसके अलावा इंपॉर्टेंट थ्योरीज का मैंने वीडियो बनाया है। अभी मैं यहाँ पे अपने वीडियोस प्रमोट करने नहीं आया, मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ कि आप लोग अगर ये चैप्टर प्रिपेयर कर लेते हो तो इसके अलावा जो चैप्टर है उसकी आप लोग at least important theories prepare करके जाओ। समझ आ रहा है? तो ये करने के बाद एटलीस्ट आप लोग इंपॉर्टेंट, जैसे मान लो कि आप लोग थ्री और सेवन कर रहे हो, नाइन और टेन नहीं करना, पर नाइन की एटलीस्ट आप लोग लेंस इक्वेशन, मिरर इक्वेशन, तीन चार ऐसी थ्योरी करके जाओ कि मान लो कि एग्जाम में आ गई तो आप लोग सीधी उसको लिख पाओ। समझ आ रहा है? तो इंपॉर्टेंट थ्योरीज। उसके बाद P Y Qs, P Y Qs मतलब पुराने पेपर कौन कौन से, तो 2020 से लेके 2023। स्कॉलर पेपर सेट के सेवन फुल सिलेबस, फुल सिलेबस।
और चार ये पेपर। अगर आप चाहो टाइम है तो जुलाई वाले भी कर लेना, हाँ पर मेन मार्च वाले तो करना ही, जुलाई वाले मान लो टाइम है तो कर लो। तो जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना आपका कॉन्फिडेंस बिल्डअप होगा, क्योंकि एग्जाम जब आप देने जा रहे हो तो मेन चीज़ है कि आपका कॉन्फिडेंस रहना चाहिए कि मैं लिख पाऊंगा। कुछ बच्चे ऐसे जैसे इलेवन कर लिया, ट्वेल्व किया, थर्टीन किया, वन किया, फाइव किया, पर अभी लग ही नहीं रहा कि कुछ प्रिपेयर किया है। रीज़न ये है, जैसा मैं आपको बता रहा हूँ क्या प्रॉब्लम है कि आपको रिवीजन करना है साथ साथ। अभी आप बोलोगे कि सर रिवीजन करेगी ये पढ़े, तो रिवीजन में ऐसा नहीं कि पूरा एक हफ्ता रिवीजन करो। रिवीजन में क्या करना है, डेली रिवीजन करो, daily revision of previous day. Previous day का मतलब है जैसे मान लो इलेवेंथ चैप्टर में प्रिपेयर कर रहा हूँ, टोटल मान लो आठ क्वेश्चन है, चार मंडे को किए मैंने, चार ट्यूसडे को किए। जब मैं ट्यूसडे को चार नए क्वेश्चन कर रहा हूँ तो मंडे वाले चार क्वेश्चन मैं वापस रिवाइज करूंगा। वेनसडे को चार क्वेश्चन किए तो ट्यूसडे वाले चार मैं वापस रिवाइज करूंगा। थर्सडे को चार किए तो वेनसडे वाले चार वापस रिवाइज करूंगा। डेली रिवीजन आपको प्रीवियस डे का करना है और साथ में आपको वीकली रिवीजन भी करना है। वीकली रिवीजन का मतलब है कि ये सीक्वेंस जो डेली वाली आप लोग फॉलो करते जाओ, मंडे का रिवीजन ट्यूसडे, ट्यूसडे का वेनसडे, एक वीक के बाद पूरे वीक में जो पढ़ा उसका अच्छे से आप लोग रिवीजन करोगे तो ही आपको चीज़ें याद रहेगी, वरना आपको दिमाग में यही आता रहेगा कि मैं पढ़ रहा हूँ पर एग्जाम में लिख पाऊंगा कि नहीं लिख पाऊंगा। ये प्रॉब्लम ना हो इसके लिए आपको क्या करना है, रिवीजन को अच्छे से करते जाना है। तो ये टिप्स मैं आपको बता देता हूँ, ये चीज़ अगर आप लोग अच्छे से फॉलो करोगे तो मुझे पूरा विश्वास है कि आप लोग एग्जाम में अच्छे से अच्छे मार्क्स स्कोर कर पाओगे। अगर आपको और कुछ भी कंफ्यूजन है, कुछ भी डाउट है तो आप लोग मुझे कमेंट में बता सकते हो, मैं रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा, या फिर क्वेश्चन जेन्युइन होगा तो मैं रिप्लाई दूंगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुँचाइए, पढ़ाई करते रहिए। Thank you very much.